नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और मैं हूं आशुतोष। एक बड़ी खबर आ रही है बिहार के राजनीति से और खबर है कि Krishna Yadav जो कि राष्ट्रीय जनता दल RJD की नेता है, उनको छह साल के लिए पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के कारण सस्पेंड कर दिया गया है। बाकायदा इस बात की जानकारी प्रेस रिलीज जारी करके रामचंद्र पूर्वे जो कि प्रदेश अध्यक्ष RJD के, उन्होंने मीडिया को दी है एक प्रेस रिलीज जारी करके। आपको बताता हूं यह पूरा मामला क्या है। Krishna Yadav पहले आरजेडी से खगड़िया लोकसभा क्षेत्र के लिए टिकट मांग रही थी, आरजेडी ने उनको टिकट नहीं दिया, जिसके बाद उनके बिहाफ पे पूनम देवी जो कि जेडीयू के नेता है, उन्होंने बाकायदा लोक जनशक्ति पार्टी के नेता से मुलाकात किया। पशुपति कुमार पारस से मुलाकात हुई, तीन से चार घंटे कल बैठक चली पशुपतिनाथ, पशुपति कुमार पारस के निवास स्थान पर पटना स्थित। उसके बाद जब वहां से भी बात नहीं बनी तो उन, उन्होंने एक ऑफर दिया था लोक जनशक्ति पार्टी को कि Krishna Yadav भी चुनाव में खड़ी होती हैं और लोक जनशक्ति पार्टी अपना उम्मीदवार भी उतारे मैदान में और जो मजबूत होगा उसको एक दूसरे को समर्थन कर देंगे अंत समय में, लेकिन उस पर भी बात नहीं बनी। City Post live ने कल आपको यह खबर दिखाया था और आज खबर देर शाम तक यह आने लगी कि Krishna Yadav जो हैं वो चुनाव लड़ सकती हैं वामपंथी दलों की संयुक्त उम्मीदवार बनके खगड़िया लोकसभा क्षेत्र से, और बाकायदा कन्हैया कुमार उनके समर्थन में आ सकते हैं, उनके लिए चुनाव प्रचार भी कर सकते हैं। ये खबरें निकलकर सामने आई। अब ये तमाम खबरें, ये तमाम बातचीत जो है वो पहुंच गया आरजेडी के हाईकमान तक, तेजस्वी यादव तक पहुंचा और बड़े नेताओं तक पहुंचा और अंततः देर शाम होते होते एक प्रेस रिलीज जारी करके Krishna Yadav को आरजेडी से छह साल के लिए बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। जी हां, बाकायदा रामचंद्र पूर्वे ने प्रेस रिलीज जारी करके इसकी जानकारी दी। रामचंद्र पूर्वे ने उनको छह साल के लिए आरजेडी से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। बड़ी खबर है बिहार की सियासत से। अब यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या Krishna Yadav वामपंथी दलों की संयुक्त उम्मीदवार बन पाती है खगड़िया लोकसभा क्षेत्र से, यह ब-, एक बड़ा सवाल है। आगे जैसे इस मामले में कोई लेटेस्ट अपडेट आता है सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं। तब तक के लिए देखते रहिए, पढ़ते रहिए City Post live. और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार।